Gopalganj की पुलिस लाइन से चुनाव कराने सुपौल जा रही सुरक्षा बलों की तीन बसों का एक्सीडेंट हो गया। इस हादसे में एक बस के ड्राइवर समेत तीन जवानों की मौत हो गई है। वहीं एक दर्जन से अधिक जवान गंभीर रूप से घायल हैं। यह हादसा सिघवलिया थाना क्षेत्र के बरहिमा मोड़ के पास एन एच के पास हुई है। बताया जा रहा है कि पुलिस लाइन से तीन बस में 242 महिला व पुरुष जिला बल के जवान चुनाव कराने के लिए सुपौल जा रहे थे। रास्ते में बरहिमा मोड़ के पास बस रोककर सभी नाश्ता कर रहे थे, तभी तेज रफ्तार में आई कंटेनर ने पीछे से टक्कर मार दी। हादसे में अशोक उरांव नाम के ड्राइवर की मौके पर ही मौत हो गई, जबकि इलाज के दौरान पवन महतो और दिग्विजय की मौत हो गई। एक दर्जन से अधिक पुलिसकर्मी गंभीर रूप से जख्मी हैं। स्वास्थ्य विभाग की ओर से पांच एम्बुलेंस और डॉक्टरों की टीम को मौके पर भेजा गया है। वहीं सदर अस्पताल को अलर्ट करते हुए घायलों को इलाज के लिए एम्बुलेंस अस्पताल लाया गया।
तीन बस जो जा रही थी सुपौल जिला में चुनाव कराने के लिए, ये लोग खाना खाने के लिए सड़क के किनारे एक ढाबे पर रुके हुए थे और पीछे से एक कंटेनर आकर बस को धक्का मार दिया। उसी क्रम में कैजुअलिटी हुई है।
बताया जा रहा है कि हादसा इतना दर्दनाक था कि दो बसों के बीच में कई पुलिस के जवान फंस गए और उन्हें निकालने की कोशिश घंटों तक होती रही। वहीं एसपी स्वर्ण प्रभात और डीएम मोहम्मद मकसूद आलम ने सदर अस्पताल में पहुंचकर घटना का जायजा लिया और मौके पर राहत एवं बचाव कार्य युद्ध स्तर पर होने की बात कही।